हेई ओल वल्कुम बैक तो माई चैनल माई स्नाग बॉक्स आज हम बनाने जा रहे हैं ग्रीन पीज चाट इस चाट को बनाने के लिए आपको ग्रीन पीज को बिल्कुल सोक करना नहीं पड़ेगा और चलिए देखते हैं से जल्दी से कैसे बनाते हैं हमने एक पैन दे लिया है उसमें हम डालेंगे टू स्पून्स ओयल और इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज और आलू और इसे हम अच्छे से रोस्ट होने देंगे और फिर इसमें एट करेंगे हरी मिर्च जब यह मिक्स्चर थोड़ा सा रोस्ट हो जाए हम इसमें एट कर देंगे ग्रीन पीस ग अपने हिसाब से डालेगा और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें आट कर देंगे थोड़ा सा पानी हम इसमें डालेंगे पानी टू ग्लासस क्यूंकि हमने ग्रीन पीस जो है वो वन कप लिया था और इसे हम 3 विजल साने तक के प्रेशर कुकर में कुक कर लेंगे और लीजिये हमारा चार्ट तयार है अभी चलते हैं इसके प्रेजेंटेशन की तरफ हम एक बॉल में इसे सर्व कर लेंगे और उपर से इसे लेर कर देंगे कटे हुए प्यास and सम पुदीना के साथ आप इसमें समोसा भी यूज़ कर सकते हैं आप जो चाहे वो टॉपिंग डाल सकते हैं या फिर आप आलू बुज़या भी यूज़ कर सकते हैं मेक शूर कि जो भी टॉपिंग डाले उसके बाद थोड़ असा लेमिंग जूस डाल दीजेगा इसमें यह बहुत ही अच्छा टेस्ट करता है and it's healthy तू आप इसे जरूर ट्राइ कीजेगा and if you like my recipe like, share and subscribe to my channel